Welcome to channel Knowledge of Pharmacy. Levocetirizine hydrochloride tablet और सिरप का हम रिव्यू करते हैं। Third generation non sedative, non sedative यानी सेडेशन ना काज करने वाली एंटीहिस्टामिनिक ड्रग है। वहीं ब्रांड नेम की बात करते हैं तो वन आल काफ़ी फेमस ब्रांड है, लिवोसेट, एक्सोल, लिबोरिट कुछ ब्रांड नेम है जो भी सरलता से आपको मेडिकल स्टोर पर मिल जाएं, आप ले सकते हैं। मैकेनिज्म ऑफ एक्शन की बात करते हैं, ये दवा कैसे कार्य करती है, कैसे वर्क करती है, तो selective inhibition of H one receptor यानी H one receptor on surface of mast cell and basophils block IgE mediated release of histamine. Antihistamine है जो कि हिस्टामाइन की क्रिया को अवरोध करके काम करता है, यानी रोक कर काम करता है। तो इस तरीके से ये इसका मोड ऑफ एक्शन है। वहीं इसको देखते हैं डॉक्टर कहाँ पे उपयोग में प्रयोग में लेते हैं। तो सीजनल allergic rhinitis, जो सीजनल जुकाम होता है उसमें जैसे मौसमी जो जुकाम वायरल होता है उसमें डॉक्टर इसको प्रिस्क्राइब करते हैं। या Perennial allergic rhinitis यानी जो बारहमासी हमेशा जिनको जुकाम लगा रहता है, उन जो है नाक बहती है, उनको भी डॉक्टर इसको प्रिस्क्राइब करते हैं। या क्रोनिक idiopathic urticaria यानी पुरानी जो पित्ती होती है, किसी किन्हीं किन्हीं को जो है पित्ती निकलती है शरीर में जो है, तो पित्ती में भी इसको दिया जाता है। एलर्जिक, एलर्जिक किसी भी प्रकार के कंडीशन में इसको प्रिस्क्राइब करते हैं, या कोल्ड एंड फीवर में दिया जाता है, अस्थमा में भी दिया जाता है, या कोई भी एलर्जिक कंडीशन है जैसे कि इचिंग चल रही हो, स्किन पर खुजली चल रही हो, या <clears throat> हाई एलर्जिक सिम्टम जैसे रनी नोज यानी नाक बह रही हो, वाटरी आई आंखों से पानी आ रहा हो, <clears throat> उसमें दिया जाता है। या जो है हैवी एक्कुलर प्रॉब्लम, आंखों की जो आंख जैसे कहते हैं आंख लाल हो जाती है, उसमें भी प्रयोग में लाई जाती है। और एटोपिक एक्जिमा, एक्जिमा में भी डॉक्टर इसको प्रिस्क्राइब करते हैं, या डर्माटाइटिस में भी जो है डॉक्टर प्रिस्क्राइब करते हैं। तो ये कुछ इसके उपयोग की बात हुई। अब बात करते हैं साइड इफेक्ट की। तो हेडेक हो सकता है यानी सिर दर्द हो सकता है, ड्राई माउथ, माउथ सूख सकता है, और नोजिया एंड वोमिटिंग यानी मितली और उल्टी आ सकती है। माइल्ड ड्राउजनेस, हल्का ड्राउजनेस रह सकता है, और जीआईटी डिस्टर्बेंस यानी जो गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक है वो डिस्टर्बेंस हो सकता है। वहीं इसके contraindication की बात करें तो हाइपर सेंसिटिविटी ड्रग क्लास या कंपोनेंट से जिनको हाइपर सेंसिटिविटी हो और डॉक्टर से बता दें, या रीनल डिजीज या हीमोडायलिसिस चल रहा हो, रीनल इम्प्रूवमेंट हो, खास करके छः से छः माह से ग्यारह वर्ष तक के बच्चों का। कंडीशन की बात करें तो रीनल इम्प्रूवमेंट हो जिनको, या सी एन एस यानी डिप्रेसेंट यानी अवसाद की दवा चल रही हो, या अल्कोहल का प्रयोग करते हो, अल्कोहल यूज करते हो, या प्रोस्टेटिक्स हाइपरट्रोफी जिनको जिनको हो, या स्पाइनल कॉर्ड की इंजरी हो, तो वो इससे सावधानी बरतें या डॉक्टर से बता दें। वहीं safety advice की बात करते हैं तो अल्कोहल के साथ ये अनसेफ है, अल्कोहल के साथ नहीं लेना है। जिनकी ब्रेस्ट फीडिंग या जो महिलाएं जो हैं दूध पिला रही हों, या प्रेगनेंसी हो, या किडनी की डिजीज हो, या ड्राइविंग कर रहे हों, जो ड्राइविंग करते हों वो डॉक्टर से कंसल्ट कर लें, क्योंकि इससे कंडीशन है जो है तो डॉक्टर से बता देना चाहिए कि मुझे ये चल रहा है या मैं ये करता हूँ। लीवर की डिजीज या चिल्ड्रन हो तो उसमें ये सेफ़ है। लीवर या जो है लीवर हो या जो है चिल्ड्रन हो, बच्चों में ये सेफ़ है। वहीं हम डोजेज की बात करते हैं जो कि बहुत महत्वपूर्ण है। तो safety and efficacy not establish under in children six month age, जिन जिन बच्चों का उम्र जो है, एज जो है छः माह से कम हो, उनके लिए सेफ्टी एफिकेसी नॉट इस्टेब्लिश है। और six month to five year का जो डोज है one point one point two five M G orally in evening, यानी शाम टाइम में एक टाइम लेना है। वहीं छः साल से जो बारह साल बारह साल के हैं बच्चे हैं, यानी six to twelve year two point five M G, यानी two point five M G orally in the evening, यानी शाम को उनको भी ओरली लेना है, मुंह से ही लेना है। वहीं बारह साल के ऊपर जो हैं, यानी जो एडल्ट हैं, उनको five M G orally in evening एक टाइम दी जाती है। और ये डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन पर मिलने वाली दवा है, बिना डॉक्टर के पर्चे पे ना लें। ओके thanks. आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।